नमस्कार दोस्तों, Quriouswealth and Qurious Box में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं SBI की। SBI ने रिसेंटली अपने रिजल्ट निकाले हैं और इसके बाद ये स्टॉक बहुत ही ज़्यादा चर्चा में आ चुका है और कल के दिन में यानी कि लास्ट फ्राइडे सेशन में इसने बहुत ही अच्छी रैली भी दिखाई थी। मुझे बहुत सी क्वेरीज आ रही थी WhatsApp एंड telegram के ऊपर कि इस स्टॉक के बारे में मैं बताऊं इसके क्या टारगेट निकल के आ सकते हैं आने वाले दिनों में और इस स्टॉक के अंदर क्या करना चाहिए जिन्होंने नीचे के लेवल पे बाय किया है या फिर जिन्होंने अभी तक बाय नहीं किया है उन लोगों को करंटली क्या करना चाहिए। वही चीज़ मैं आज के इस वीडियो में बताऊंगा। मैं प्योरली technical analysis या फिर चार्ट के ऊपर आपको इसके लेवल्स बताऊंगा कि करंटली कहाँ तक ये स्टॉक जा सकता है। Short term and long term view आपका क्या होना चाहिए वो उसके बारे में बताऊंगा। ये स्टॉक जो है करंटली तैयार हो चुका है एक बहुत ही बेहतरीन रन के लिए। आप, आपको यहाँ से बहुत ही बेहतरीन टारगेट्स भी मिल सकते हैं और साथ ही साथ मैं इस वीडियो में आपको बहुत से ब्रोकरेज हाउस का व्यू बताऊंगा कि जो बड़े-बड़े ब्रोकरेज हाउस रहते हैं उनका क्या नज़रिया है इस स्टॉक के ऊपर, उनके हिसाब से ये स्टॉक कहाँ तक जा सकता है, वो टारगेट्स भी मैं अपने इस वीडियो के एंड में आपके साथ शेयर करूंगा। चलिए अब मैं इसका चार्ट दिखाता हूं और इसका एनालिसिस आपको बताता हूं। ये है SBI का चार्ट। यहाँ पे हम देखेंगे डेली का एक कैंडल है या डेली चार्ट है, आप वो भी बोल सकते हैं। इसमें हम देखेंगे कि रिसेंटली इस स्टॉक में अच्छी खासी वॉल्यूम एडिशन हुई है। ये एक वीक पहले का आप देखेंगे, रिजल्ट आने से एक वीक पहले इसमें बहुत ही अच्छी वॉल्यूम एडिशन हुई थी और रिसेंटली रिजल्ट आने के बाद स्टॉक ने बहुत ही अच्छा मोमेंटम दिखाया। नियर टर्म में स्टॉक के लिए एक जो माइनर रेजिस्टेंस हम बोल सकते हैं वो 425 का नज़र आता है। अब इस स्टॉक को अगर मैं वीकली चार्ट के हिसाब से देखता हूँ, यानी कि एक कैंडल को एक वीक की बनाता हूँ। दोस्तों अभी अभी मैंने 10 ऐसे स्टॉक्स के बारे में एक वीडियो अपलोड की है जो अपना ब्रेकआउट देने की कगार पे हैं या ब्रेकआउट दे चुके हैं और आगे अच्छा लेवल्स दिखा सकते हैं। अगर आपको वो वीडियो देखना है तो उसका लिंक जो है वो यहाँ पे आई का सिंबल आपको दिखाई दे रहा होगा टॉप राइट कॉर्नर में, वहाँ से आप उस वीडियो को देख सकते हैं ताकि उस इन्फॉर्मेशन का इस्तेमाल करके आप अपने पोर्टफोलियो को थोड़ा अच्छा भी बना सकते हैं। तो उसमें आप देखेंगे जो मैंने ये नीचे की एक लाइन दिखाई थी वो मेरी सपोर्ट की लाइन थी जिसको स्टॉक ब्रेक नहीं कर रहा था और एक तरीके से अपने हायर लोज के ऊपर वर्क कर रहा था। करंटली अगर हायर लोज के टर्म्स में मैं बात करूं तो भी इसमें जो डाउनसाइड पोटेंशियल है वो लगभग साढ़े तीन सौ के आसपास का निकलता है और जो अपसाइड है वो हमको बहुत ही अच्छी निकल के आएगी। अगर इसको मैं मंथली पैटर्न के हिसाब से आपको दिखाऊं तो आप देखेंगे कि मंथली के हिसाब से जो मेरा स्टॉक है एक बहुत ही बेहतरीन जोन दिखाता है, जो कि है डाउन साइड में अगर आप देखेंगे 2010 के बाद का या फिर 2009 के बाद का डेटा, इवन दो इसमें स्प्लिट्स और बोनस की वजह से ये प्राइस आपको ऐसा दिख रहा है जो कि सेटल्ड प्राइस है, उसके हिसाब से 150 के आसपास या 160 के आसपास जो है हमारा एक बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है, जहां से स्टॉक आज तक कभी भी नीचे की तरफ नहीं टूटा है। अप साइड में अगर मैं बात करूंगा तो अप साइड में क्लोजिंग बेसिस के हिसाब से मेरे लिए 320 से लेके 350 या 360 का जो मेरा एक लेवल था वो मेरे लिए एक बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस था, जिसके ऊपर स्टॉक ने एक बार भी ढंग की क्लोजिंग नहीं दी थी। वहीं अगर मैं आपको ट्रेंड लाइन के हिसाब से बताऊं, मंथली ट्रेंड लाइन अगर मैं आपको ड्रॉ करके दिखाऊं, आप देखेंगे रिसेंटली 2015 में जो हाई बनाया था, उसके बाद 2019 में जो हाई बनाया था, उन हाइस को अगर मैं ज्वाइन करके एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करता हूं या रेजिस्टेंस लाइन ड्रॉ करूंगा, उसमें आप देखेंगे इस टाइम पे यानी कि फरवरी के महीने में एसबीआई ने हमको उसका ब्रेकआउट ज़रूर दिया था, लेकिन सस्टेन नहीं कर पाया, वही ट्रेंड लाइन के आसपास आके इसने क्लोजिंग दी। लेकिन अब की बार जो है स्टॉक ने अच्छे से हमको ऊपर की क्लोजिंग दी है यहाँ से, इसलिए और रिसेंटली जो इसके नंबर्स निकल के आए हैं, रिजल्ट्स निकल के आए हैं, वो भी काफ़ी बेहतरीन बोले जा रहे हैं, जिस हिसाब से इस स्टॉक को और भी ज़्यादा ऊपर जाने की पोटेंशियल हमको यहाँ से नज़र आता है। इसके अगर मैं अपसाइड लेवल्स की बात करूं चार्ट के हिसाब से, तो मुझे यहाँ से इस स्टॉक के अंदर जो अपसाइड लेवल्स नज़र आ रहे हैं वो अगर ये सस्टेन करता है चार सौ रुपये के ऊपर तो आप इस स्टॉक के अंदर एंट्री ले सकते हैं। करंट लेवल्स पे मैं एंट्री लेना अवॉइड करूंगा, क्योंकि जब कभी ज़्यादा ब्रोकरेज हाउस इसके ऊपर पॉजिटिव होते हैं और बहुत ही ज़्यादा कोई स्टॉक न्यूज़ में आता है तो वहाँ से गिरावट की एक संभावना आती है। और बहुत ही ज़्यादा उम्मीद है कि फ्राइडे को रिजल्ट आए हैं, सबको इसके बारे में पता चुका है, पता चल चुका है, मंडे को हर कोई इसमें कूदने की कोशिश करेगा, तो हो सकता है कि मंडे को ये गैप अप के साथ ओपन हो और हाई अपना लगा सकता है 420 425 के आसपास, और कुछ दिनों में वापस से रिवर्ट भी हो सकता है। तो इसके लिए जो सही बाय जोन निकल के आएगा वो लगभग 380 से लेके 400 रुपये के आसपास का जो लेवल है वो इसमें अच्छा बाय जोन मैं बोलूँगा। अगर कल मंडे के दिन में किसी भी कारण से आपको ये स्टॉक 400 पे या 410 के आसपास भी मिलता है तो आपके जो कैपिटल है जो आप एसबीआई में निवेश कर सकते हैं उसका 25% आप उस लेवल्स पे इन्वेस्ट करें और वेट करें जब स्टॉक ऊपर जाके वापस से 400 के आसपास आए और अपना ट्रेंड चेंज होने का इंडिकेशन दे, तब आप बाकी का जो मनी है, जो आपका पैसा है, वो इसमें निवेश करें। और इसके अंदर आपको लॉन्गर टर्म का व्यू रखना है। मैं ये नहीं बोलूँगा कि इसमें आप एक वीक दो वीक के हिसाब से पैसा निवेश करें। इसमें अगर निवेश करना है तो आप दो साल, चार साल, पाँच साल के हिसाब से पैसा निवेश करें। उस हिसाब से अगर कोई बुरी न्यूज़ मार्केट में नहीं आती है, फिर से कोरोना के केसेस बढ़ने नहीं लगते हैं, मार्केट क्रैश नहीं होता है, उस केस के हिसाब से आपको 360 से 340 का एक स्ट्रॉन्ग स्टॉप लॉस लगा के आप इस स्टॉक के अंदर बने रह सकते हैं। 340 मैंने स्ट्रॉन्ग स्टॉप लॉस बोला है, जो इसके टूटने की संभावनाएं काफ़ी कम है। अप साइड अगर मैं पोटेंशियल इसमें आपको बताऊं तो मुझे जो फर्स्ट टारगेट है 450, देन 485 या 480 आप बोल सकते हैं, 532, और जो हायर टर्म में मुझे दिखाई देता है वो लगभग दिखाई देता है 480, वो मुझे दिखाई देता है लगभग 580 से 585 का, यानी कि यहाँ से लगभग दो सौ रुपये का और 50% आप बोल सकते हैं पोटेंशियल नज़र आता है। अगले डेढ़ से दो साल के अंदर ये स्टॉक उन लेवल्स को दिखा सकता है। अगेन कंडीशन अप्लाई है कि मार्केट में क्रैश नहीं आना चाहिए। इसी चीज़ को मैं बाकी के ब्रोकरेज हाउस के हिसाब से दिखाता हूं कि किस तरीके से उनका व्यू या क्या उनके टारगेट निकल के आ रहे हैं। चलिए ब्रोकरेज हाउस का व्यू भी आपको दिखा देता हूं। तो जो मैं बता रहा था, ब्रोकरेज हाउसेस ने अपनी अपनी व्यू इसके लिए शेयर की है, इसके टारगेट्स के बारे में बताया है। सी एल एस ए को लगता है कि ये स्टॉक में बहुत ही अच्छा पोटेंशियल है, आप इसको अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हैं और ये लगभग साढ़े छः सौ के लेवल्स दिखा सकता है। एच एस बी सी को लगता है आने वाले समय में ये चार सौ पचासी तक के लेवल्स दिखा सकता है। जे पी एम को लगता है पाँच सौ पंद्रह के लेवल इसमें पॉसिबल है। कोटक सिक्योरिटीज़ को लगता है चार सौ सत्तर रुपये तक के लेवल्स आपको इस स्टॉक में दिखाई दे सकते हैं। मॉर्गन स्टैनलीज को लगता है कि ये 600 के लेवल्स दिखा सकता है। वही मैक्वेरी को लगता है कि ये लगभग साढ़े चार सौ तक के लेवल्स दिखा सकता है। तो ये जो कुछ ब्रोकरेज हाउस है जिनका व्यू आपने देखिया है, देख लिया है, हर कोई इस स्टॉक के ऊपर बुलिश हो चुका है अभी इसके रिजल्ट आने के बाद, तो आप भी अपना नज़रिया उसी हिसाब से इसमें बना सकते हैं। एज ए डिस्क्लोजर आप सभी को बताना चाहूँगा, ये जो वीडियो मैंने बनाई है ये प्योरली एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाई है। मैं किसी को भी बाय या सेल का रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ। अगर मेरी दी हुई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो एक बार आप अपने किसी भी ट्रस्टेड स्टॉक ब्रोकर से या फाइनेंशियल एडवाइजर से एक बार डिस्कशन करने के बाद ही इस स्टॉक में अपना पैसा निवेश करें।